हेलो चैंपियंस, आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसी चीज आपसे शेयर करने जा रहा हूं जो जिसको जानने के लिए आप सारे लोग बहुत ही एक्साइटेड रहते हो। जी हां, क्योंकि आज मैं एक ऐसा topic, basically map based topic आपसे शेयर करने वाला हूं जो कि बोर्ड के एग्जाम में हर साल आता ही आता है, हर साल आता है और हर सेट में आता है। यानी उस टॉपिक को तैयार करना बहुत जरूरी है। आप कह सकते हो सर आपको कैसे पता? तो मैंने लास्ट टेन इयर्स के सीबीएसई बोर्ड के क्वेश्चन पेपर्स की एनालिसिस करने के बाद यह कंक्लूजन निकाला है। और मेरी बात क्यों मानो आप, सी फॉर योरसेल्फ, आइए देख लेते हैं फिर, राइट। तो ये रहा हमारा मैप बेस्ड क्वेश्चन। अगर आप इस, ये सीबीएसई बोर्ड का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है, अगर आप इसमें नजर डालें तो आप देखेंगे ये तो अपना हिस्ट्री का हो गया, ज्योग्राफी का ये क्वेश्चन रहा। और अगर आप इस पर नजर डालें तो आप देख पाएंगे, ये देखिए इस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं मैं, Noida software technology park, right. एक ही क्वेश्चन पेपर के सेट में नहीं आया है, हर साल आता है ये। दूसरा मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं, दूसरा आप देखिए, ये दो सेट ऑफ क्वेश्चन पेपर्स हैं। दूसरा आप लोग देख सकते हो, ये सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, ये वेस्ट बंगाल का है, चूंकि ये 2020 से पहले का क्वेश्चन पेपर है तो वेस्ट बंगाल तो हमारे सिलेबस से हट चुका है तो ये नहीं आएगा, बट इट शोज कि सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क वाला जो हमारा ज्योग्राफी का टॉपिक है कितना इंपॉर्टेंट है। आप दूसरे, दूसरे सेट में देख सकते हैं, पुणे सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क। अब देखिए इसके नीचे दूसरा वाला जो क्वेश्चन पेपर का सेट है उसमें भी, अ, पुणे सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क आया है, लेकिन वो दूसरा सेट है। इसको ऐसे आप डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। देखिए जैसे लिखा है यहाँ पे, इसमें लास्ट वाला क्वेश्चन क्या है, हल्दिया सी पोर्ट, और ऊपर क्या है, नरौरा। नेक्स्ट वाले में देखिए, नेक्स्ट वाला अगर हम लोग क्वेश्चन पेपर देखते हैं, ये एक्चुअली सेम ईयर का दूसरा सेट है। इसमें भी देखिए, इसमें भी देखिए पुणे सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क आया है, बट उसमें क्या था, दूसरा कोई पोर्ट था, इसमें पारादीप सी पोर्ट है। एक बार आप चाहें तो बैक जाके देख सकते हैं। इसमें क्या है, Paradip sea port, Pune software technology park के साथ। इससे पहले वाले में क्या था, इससे पहले वाले में है हमारा हल्दिया, यहां भी पुणे सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पोर्ट है, यहां पे हल्दिया सी पोर्ट है, right. So it highlights the importance of this topic. इतना ही नहीं, इसके अलावा हम अगर और आगे बढ़ें तो ये देखिए, ये देखिए आपका फिर Pune software technology park. So basically मैंने टेन इयर्स को बहुत बारीकी से, बहुत ध्यान से एनालिसिस करा है आप लोगों के लिए, राइट। तो कहने का मतलब है ये इस टॉपिक से मैप बेस्ड क्वेश्चंस में आपको एक ना एक क्वेश्चन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का मिलेगा ही मिलेगा, राइट। अच्छा, ये केवल मैं ही नहीं बोल रहा हूं, सीबीएसई बोर्ड ने इस साल का जो 2024 का जो हमारा बोर्ड 2024 का जो हमारा बोर्ड का एग्जाम होने वाला है उसके लिए भी सीबीएसई ने sample paper question, sample paper issue किया है, उसमें भी ये दिया हुआ है। फॉर एग्जांपल आइए देख लेते हैं इसको भी, राइट। ये देखिए सीबीएसई ने, आप लोगों को पता है, देखिए ये जो 2023-24 के लिए ये प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर, फिर सीबीएसई ने दोबारा भी एडिशनल प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर 2023-2024 के लिए इशू किया था। इसमें two set of question paper issue किया था, उसमें एक, इसको भी हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं, राइट। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये रहा हमारा question, a software technology park in Maharashtra, right. तो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा, लेकिन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क से क्वेश्चन आया ना। इस दूसरे सेट में देख लीजिए, a software technology park in North India, right. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क टोटल हमारे एट हैं। चलिए आगे देखते हैं। बेसिकली इन सब बातों से ये प्रूव होता है कि ये जो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क वाला, बेसिकली अब आप लोग इस क्वेश्चन को समझ गए हैं कि कौन सा, किस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं software technology parks of India. And जैसा कि मैंने पहले भी बोला, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स केवल एट इन नंबर, केवल एट हैं, यानी एक नंबर आपका आगे आने वाले पांच मिनट में या पांच मिनट से कम टाइम में पक्का। आई गारंटी यू, अगर आप ध्यान से वीडियो को देखेंगे और सुनेंगे तो मैं इस तरीके से जो एट सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स हैं, इतनी अच्छी ट्रिक बताऊंगा कि पहली ही नजर में ब्लैंक मैप में आप उस एरिया को आइडेंटिफाई कर लोगे और लोकेट कर लोगे, राइट। तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कहां पे है। तो ये रहा हमारा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क। देखिए हमारे बोर्ड के एग्जाम में, चलिए पहले उसको देख लेते हैं। ये देखिए आप लोग, ये जो हमारा manufacturing industries वाले चैप्टर का पार्ट है और they are total eight in number, जिसमें कि नोएडा है, गुजरात का गांधीनगर है, मुंबई है, पुणे है, हैदराबाद है, बेंगलुरु है, चेन्नई है और Thiruvananthapuram. Basically total eight software technology parks हैं। चलिए अब इस स्लाइड पे आ गए हैं तो आप देख लीजिए, ये देखिए सैंपल क्वेश्चन पेपर है ये 2023-24, राइट। और इसमें भी देखिए आया है नोएडा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क। तो ये टॉपिक अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लगभग लगभग नहीं हर साल ही आता है, राइट। तो इसे हम खूब ध्यान से तैयार करते हैं। चलिए देखते हैं।
अब पिछली वाली स्लाइड में हम लोग चलते हैं और पिछली वाली स्लाइड में चल करके इन जो एट सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है इनको प्लॉट करना सीखते हैं। खूब ध्यान से देखिए, मैं दिमाग में रख दूंगा, आई गारंटी यू, ध्यान से आप देखिए, दिमाग में रख दूंगा। चलिए पहला हमारा कौन सा है? तो पहला हमारा है नोएडा। अच्छा एक चीज बिफोर वी प्लॉट हम लोग जान लेते हैं, क्योंकि आजकल इस तरह के क्वेश्चन आने लगे हैं कि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता, ऐसे बोल देता है a software technology park in North India. तो ध्यान दीजिए, देखिए नॉर्थ इंडिया में केवल एक सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है जो हमारे सिलेबस में है, उसकी बात की जा रही है, राइट। दूसरा ये देखिए वेस्ट इंडिया में तीन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है हमारे वेस्ट इंडिया में। वेस्ट इंडिया में कौन सा स्टेट है? एक तो गुजरात के गांधीनगर में है और दो है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में एक मुंबई में है, एक पुणे में है। तो मुंबई आइडेंटिफाई करना आप लोगों को बहुत आसान है। अब पुणे मैं आपको बता ही दे रहा हूं, वो भी बहुत आसान है। उसके बाद ये हमारे चार जो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स हैं ये हमारे साउथ इंडिया में है, राइट। आइए देखते हैं फटाफट। तो इसको याद रखिए, one in North India, three in West India. West India में कौन से स्टेट हो गए? गुजरात हो गया और महाराष्ट्र हो, गुजरात में गांधीनगर में हो गया, महाराष्ट्र में दो हो गया, अपना मुंबई और पुणे हो गया। उसके बाद अपना कर्नाटका में हो गया, उसके बाद अपना केरला में हो गया, तमिलनाडु में हो गया और तेलंगाना में हो गया, राइट। आइए फटाफट प्लॉट करना सीखते हैं इसे। सो प्लॉटिंग के लिए आप लोग ध्यान दीजिए। सबसे पहला हम लेते हैं नोएडा, जो कि उत्तर प्रदेश में। देखिए दोस्तों, ये है हमारा दिल्ली और ये है हमारा उत्तर प्रदेश, राइट। तो देखिए ये दिल्ली है, है ना। तो ये देखिए ये Noida software technology park Delhi के मैप में आप राइट हैंड पे देखेंगे तो ये हो गया आपका Noida software technology park, right. दूसरा हम लोग कौन सा करेंगे? गांधीनगर। गांधीनगर कहाँ है? गुजरात में। इसको लोकेट करना बहुत ही आसान, ध्यान से देखिए। देखिए दो, देखिए एक लाइन आप यहां पे बना सकते हो और एक लाइन आप यहां पे बना सकते हो, राइट। तो आप देखिए यहां एक लाइन बनाइए, यहां पे ये लाइन जाने दीजिए ऊपर, ठीक है। दूसरा ये गुजरात का ये जो एरिया दिख रहा है यहां से एक लाइन ले जाइए, जहां पे ये इंटरसेक्ट कर रहा है यही है आपका गांधीनगर। बेसिकली ऐसे समझो आप, इस वाले हिस्से पे आप यहां आ जाओ, ये रहा आपका गांधीनगर, ठीक है। तो ये रहा आपका Gandhinagar software technology park, right. Next हम लोग कौन सा करते हैं? नेक्स्ट है हमारा, अब गुजरात का गांधीनगर हो गया, मुंबई। मुंबई तो आप लोग अच्छे से पहचाने गए, मुंबई एयरपोर्ट भी हम लोगों ने पढ़ा था, तो यह रहा हमारा मुंबई। अब पुणे के लिए आपको परेशान नहीं होना है, मुंबई ये रहा। अब आप मुंबई से ना आप फोर मिलीमीटर नीचे चले आओ, लेकिन ठीक नीचे नहीं लगाना है, थोड़ा सा आप राइट मूव कर जाओ। यानी ये देखिए ये रहा आपका मुंबई, राइट, और फोर मिलीमीटर नीचे आके आप हल्का सा राइट बढ़ जाओ, ये रहा आपका पुणे, राइट। क्योंकि मुंबई कोस्टल सिटी है और पुणे इनलैंड सिटी है, तो ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा मुंबई।
और ये हो गया हमारा पुणे, राइट। पुणे के लिए मैंने पी लिखा है, पुणे सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क। चलिए अगला है हमारा हैदराबाद। हैदराबाद कहाँ है? तेलंगाना में। देखिए इसका, इसको लोकेट करने की बहुत ही आसान सी ट्रिक है, ध्यान दीजिए। ये रहा हमारा तेलंगाना, राइट। तेलंगाना में आपको ये देखिए इधर से देखते हैं, देखिए तेलंगाना के, तेलंगाना और कर्नाटका के बॉर्डर पे ये देखो तो आप ये वी, अगर आप इधर से देखो ये वी, वी वाला ये साइन दिख रहा होगा, तो ये वी के साइन के पास ही लगा दीजिए, ये हो गया आपका हैदराबाद। ठीक अपोजिट में, अपोजिट मतलब ठीक वी के ठीक राइट हैंड साइड में, तो ये हो गया आपका Hyderabad software technology park, right. अगला हमारा कौन सा है? बेंगलुरु। इसको भी आइडेंटिफाई और लोकेट करना, इसको भी लोकेट करना बहुत ही आसान है। अगर आप ध्यान दें, ये देखिए ये अपना क्या है? कर्नाटका, राइट। ये कर्नाटका है, ये तमिलनाडु है, ये केरला है। ध्यान से देखिए, बहुत ही आसान तरीका है। अब आप ये वाला एरिया देखिए, कर्नाटका के मैप में, कर्नाटका के मैप में ये वाला एरिया, ये वाला एरिया देखें, अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे आपको एम बना हुआ दिख रहा होगा, एम, ये देखिए एम जैसा बना हुआ दिख रहा है। मैप को ध्यान से देखिए तो एम, ठीक इसी एम के ऊपर लगा दीजिए, ठीक इसी एम के ऊपर, ये हो गया आपका Bengaluru, Bengaluru software technology park, right. अब कौन सा आता है अपना? चेन्नई। चेन्नई तो आप लोगों को आइडेंटिफाई करना बहुत आसान है। आप लोग चेन्नई में आप लोगों ने एयरपोर्ट भी पढ़ा है, चेन्नई में आप लोगों ने कांग्रेस का 1927 वाला सेशन भी पढ़ा है, राइट, राइट है ना। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि चेन्नई एयरपोर्ट का क्या नाम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चेन्नई देखिए आप, आपका यहाँ रहा, ये हो गया अपना चेन्नई, हो गया अपना Chennai software technology park, right. चलिए अपना लास्ट अगला थिरुवनंतपुरम केरला में है, केरला की कैपिटल तिरुवनंतपुरम है। उसको आइडेंटिफाई करना, सॉरी उसको लोकेट करना बहुत ही आसान है, ध्यान दीजिए आप लोग, उसको लोकेट करना बहुत ही आसान है। देखिए यहाँ पे देखिए ये अपना पूरा केरला हो गया, हो गया अपना तमिलनाडु, राइट। ध्यान से देखते रहिए। अब एकदम नीचे चले आइए, एकदम नीचे चले आइए, ये बॉर्डर पे, ये केरला और तमिलनाडु का बॉर्डर हो गया, लेकिन ये जो कि तिरुवनंतपुरम है तो इस, इस लाइन के लेफ्ट में आइए, यानी केरला साइड पे आइए, ये हो गया आपका Thiruvananthapuram, Thiruvananthapuram software technology park, right. तो आई होप दोस्तों आपको ये चीज समझ में आई, आपको यूजफुल लगा। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगा है please subscribe lets score 100, हाँ LETS SCORE100 को सब्सक्राइब करिए, राइट। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। हाँ हाँ आपसे ही कर रहा हूँ, please subscribe the channel. I hope आपने सब्सक्राइब कर लिया। Thanks for subscribing the channel. And दोस्तों आज हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, आज हम लोगों ने टोटल 8 सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स पढ़े हैं। पहला नॉर्थ इंडिया में नोएडा में, फिर हम लोगों ने गुजरात में गांधीनगर पढ़ा, उसके बाद मुंबई में हम लोगों ने बेसिकली महाराष्ट्र में हम लोगों ने मुंबई और पुणे पढ़ा, उसके बाद कर्नाटका में हम लोगों ने बैंगलोर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क पढ़ा, उसके बाद चेन्नई, तमिलनाडु का चेन्नई पढ़ा, तेलंगाना का हैदराबाद पढ़ा और केरला का तिरुवनंतपुरम। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो के साथ। Till then keep learning, keep scoring full marks. Thank you so much.